दोस्तों, अगर आप भी वीरेंद्र Sehwag को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम साउथ अफ्रीका के हाथों वनडे और टेस्ट मैच में बुरी तरह से हारने के बाद भारतीय सरजमी पर लौट आई है, जहां भारतीय टीम को वेस्ट इंडीज के साथ में वनडे और टी ट्वेंटी की सीरीज खेलनी है, जिसके लिए भारतीय चयनकर्ताओं ने टीम का ऐलान कर दिया है और hardik pandya को टीम में ना चुने जाने के कारण वीरेंद्र Sehwag ने हैरान कर देने वाला बयान दिया है। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं क्या कहा है वीरेंद्र Sehwag ने अपने बयान में। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि वीरेंद्र Sehwag और hardik pandya में कौन है बेहतरीन खिलाड़ी? इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम साउथ अफ्रीका के द्वारा हारने के बाद अपने मनोबल को नीचे गिराकर भारतीय सरजमी पर वापस आ गई है, लेकिन अपनी घरेलू सरजमी पर भारतीय टीम का प्रदर्शन हमेशा से ही बेहतरीन रहा है और आने वाली फरवरी के महीने में भारतीय टीम West Indies के साथ वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज खेलेगी, जिसमें वो हाल ही में साउथ अफ्रीका दौरे में हार का बदला जीत से लेना चाहेगी, जिसके लिए भारतीय चयनकर्ताओं ने टीम का ऐलान कर दिया है, जिसमें hardik pandya को जगह नहीं दी गई है। जिसके बाद वीरेंद्र Sehwag का हैरान कर देने वाला बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि भारतीय टीम में hardik pandya को शामिल ना करना भारतीय चयनकर्ताओं की बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि किसी भी महत्वपूर्ण खिलाड़ी को टीम से बाहर करना किसी भी टीम के लिए सबसे बड़ी कमजोरी है, क्योंकि hardik pandya भारतीय टीम के सबसे महत्वपूर्ण ऑलराउंडर हैं, जिनका टीम में होना बहुत ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि hardik pandya की कमी साउथ अफ्रीका दौरे में देखने को मिली थी और फिर भी भारतीय चयनकर्ता टीम में hardik pandya को नहीं रख रहे हैं, उन्हें बाहर रख रहे हैं। तो वहीं वीरेंद्र Sehwag ने कहा कि भारतीय चयनकर्ता आजकल कुछ ऐसे फैसले ले रहे हैं जिनसे भारतीय क्रिकेट जगत में बहुत ही ज्यादा उथल-पुथल मची हुई है, क्योंकि कुछ समय पहले भारतीय चयनकर्ताओं ने विराट कोहली को कप्तानी से हटाया और वहीं बेकार प्रदर्शन लगातार करने वाले खिलाड़ी अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा को टीम में लगातार जगह दी और अंत में टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी में विराट कोहली को दबाव बनाकर कप्तानी से इस्तीफा दिलवाना और अब साउथ अफ्रीका दौरे पर इतना बेकार प्रदर्शन करने के बावजूद एक अच्छी टीम को West Indies के खिलाफ नहीं उतारना, जिसमें hardik pandya को टीम से बाहर रखना बहुत ही बेकार फैसला है। और भारतीय टीम विश्व की सबसे बेहतरीन वनडे टीम मानी जाती है, लेकिन अगर उसका क्रिकेट बोर्ड ही गलती पर गलती करेगा तो टीम भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाएगी, क्योंकि पिछली सीरीज में साउथ अफ्रीका दौरे पर देखा गया था कि भारतीय टीम की गलत चयन के कारण ही, उनके गलत कॉम्बिनेशन के कारण भारतीय टीम साउथ अफ्रीका दौरे को हार गई है। तो वहीं भारतीय टीम में किन खिलाड़ियों को जगह देनी चाहिए और किन खिलाड़ियों की वापसी करानी चाहिए, इन चीजों पर फैसला भारतीय चयनकर्ता नहीं ले पा रहे हैं और इसी वजह से शायद भारतीय क्रिकेट टीम अपने बेकार समय से चल रही है और hardik pandya वर्ल्ड कप में बेकार प्रदर्शन करने के कारण टीम से रिलीज कर दिए गए, लेकिन उनके पास क्षमता है, वो अकेले अपने दम पर मैच जिता सकते हैं। लेकिन इस बार के वनडे टीम में West Indies के खिलाफ कुछ इस प्रकार जो बनाई गई है उसमें कोई ऑलराउंडर देखने को नहीं मिल रहा है, जिस वजह से भारतीय चयनकर्ताओं की बहुत बड़ी गलती दिखाई दे रही है। दोस्तों, भारतीय टीम में hardik pandya को शामिल ना करना West Indies के खिलाफ वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज में बहुत बड़ी गलती साबित होगा या फिर नहीं, इस बात का जवाब हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।